यदि आपकी राशि में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और आपकी राशि कर्क राशि है और आपके जीवन में हमेशा दुर्भाग्य आता रहता है, आप सौभाग्य की तरफ बढ़ते तो हैं लेकिन दुर्भाग्य की तरफ आपके कदम जल्दी ही बढ़ जाते हैं, तो यदि आप परेशान हैं तो उसके लिए भगवान गणेश की आराधना कर सकते हैं। आप भगवान गणेश की आराधना करें और उनके ही मंत्र का उच्चारण करें। यदि आप सुबह और शाम मंत्र का उच्चारण करते हैं तो भगवान गणेश खुश होकर आपको सौभाग्य की ओर बढ़ा देंगे। और यदि आपके कुछ काम बिगड़ रहे हैं जिसकी वजह से आपको हमेशा हानि होती है या फिर धन में कोई भी प्रॉफिट नजर नहीं आ रहा है, हमेशा लॉसेस नजर आते हैं, तो उसके लिए भगवान गणेश की ही आराधना करें। साथ के साथ उनके इस मंत्र का उच्चारण करें। मंत्र है ओम वक्रतुंडाय नमः। इस मंत्र का उच्चारण आपको एक सौ आठ बार करना है। यदि इस मंत्र का उच्चारण आप अपने जीवन में शुरू करते हैं तो इस मंत्र का उच्चारण अपने जीवन तक करते रहिए ताकि आपको कोई भी सफलता असफलता में बदलते हुए नजर ना आए। हमेशा जो भी असफलताएं हुई हैं उन्हें वह सफलता में बदल जाएंगी और आपकी इच्छाओं की भी पूर्ति हो जाएगी। तो कर्क राशि वाले इस बात पर ध्यान दें और भगवान गणेश की आराधना करें। और अपने घर में अगर थोड़ा सा भी वास्तुशास्त्र को ध्यान में रखते हैं तो अपने मेन गेट पर ध्यान दीजिए। आप अपने मेन गेट पर भगवान गणेश की प्रतिमा लगा सकते हैं और प्रतिमा इस प्रकार लगाइए कि जब भी आप अपने मेन गेट को खोलें तो वह अंदर की ओर ही प्रवेश करे। ऐसा करने से आपके बिगड़े हुए काम सफल हो जाएंगे। तो ये है कर्क राशि वालों के लिए गणेश भगवान के लिए मंत्र। और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।